नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर आपके सामने हम हाजिर हैं ये वीडियो ले, लेकर। इस वीडियो में हम शैव, शाक्त एवं भागवत धर्म के बारे में जानकारी देंगे। तो देखिएगा, यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आप आपके फ्रेंड्स तक भी जो इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो देखिएगा, पढ़ते हैं शैव, शाक्त और भागवत धर्म। सबसे पहले है शैव धर्म। देखिए, शैव धर्म के बारे में हम पहले भी आपको पढ़ा चुके हैं। तो शैव धर्म है, यह है शिव भक्ति की प्रारंभिक जानकारी सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों से होती है। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने सब कुछ पढ़ लिया है, वहाँ पे देखिएगा आप। शैव मत का उदय शुंग सातवाहन काल में हुआ था। गुप्त काल में शैव धर्म चरमोत्कर्ष पर था। ऋग्वेद में उन्हें पशुपति अथवा पशुओं का रक्षक कहा गया है। शैव धर्म के पांच सिद्धांत। तो शैव धर्म के पांच सिद्धांत कौन कौन से देखिएगा, कार्य, कारण, योग, विधि तथा दुखांत। उपनिषदों में शिव दर्शन और ज्ञान तत्व की मीमांसा की गई है तथा उनका संबंध ईश्वर, जीव और प्रकृति तत्वों से स्थापित किया गया है। महाभारत में शिव का वर्णन श्रेष्ठ देवता के रूप में हुआ है, जिनसे पाशुपता पाशुपता शास्त्र प्राप्त करने के लिए अर्जुन को हिमालय जाना पड़ा था। अभिज्ञान शाकुंतलम में शिव के अष्ट रूप की इस प्रकार की व्याख्या की गई है: जल, अग्नि, होता, सूर्य, चंद्र, आकाश, पृथ्वी और वायु। ये माना गया है कि ब्रह्मा जगत के सृष्टा हैं, विष्णु पालक हैं और शिव संहारक हैं। पुराणों में शिव की त्र्यंबक, भव, सर्व, महादेव, ईशान, शंकर, शूली, त्रिशूलधारी, पिनाकी, नील, लोहित, नीलग्रीव, शिविकंठ, सहस्त्राक्ष, वृषभध्वज, पशुपति, अति भैरव आदि विभिन्न नामों से स्तुति की गई है। खजुराहो में उद्यन द्वारा एक मनोरम शिव मंदिर की स्थापना की गई थी। खजुराहो के कंदरिया महादेव का मंदिर स्थापत्य कला का अद्भुत नमूना है। भीम प्रथम शिवोपासक था। उसने सोमनाथ का प्रस्तर का मंदिर बनवाया था।
जो कालांतर में महमूद गजनवी ने नष्ट कर दिया था। उसके बाद कुमारपाल ने उसका पुनः निर्माण करवाया था। वायु पुराण और लिंग पुराण के विवरणों के अनुसार पाशुपत मत का उद्भव लकुलिन अथवा लकुलिस नामक ब्रह्मचारी द्वारा हुआ था, जो शिव के अवतार थे। कापालिकों के इष्ट भैरव थे, भैरव हैं, जो शिव के अवतार माने जाते हैं। राष्ट्रकूट शासकों ने एलोरा के विख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था। राजराज प्रथम, जो चोल शासक था, उसने तंजौर में प्रसिद्ध राज राजेश्वर शैव मंदिर का निर्माण किया था, जो बृहदीश्वर के नाम से जाना जाता है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं मंदिर, तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। अब आता है आपका शाक्त धर्म। शाक्त धर्म समुदाय का शैव मत के साथ घनिष्ठ संबंध है। पुराणों की परंपरा अनुसार शक्ति की उपासना काली दुर्गा के रूप में रही है। वैदिक साहित्य में उमा, पार्वती, अंबिका, हेमवती, रुद्राणी, भवानी आदि नामों का शक्ति के रूप में उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के दसम मंडल में एक पूरा सूक्त शक्ति की उपासना का है, जिसे तांत्रिक देवी सूक्त कहते हैं। चौसठ योगिनी का मंदिर जो जबलपुर में स्थित है, शाक्त धर्म के विकास और प्रगति का प्रतीक है। शाक्तों के दो वर्ग हैं, कौलमार्गी शाक्त और समयाचारी शाक्त। ऋग्वेद में वाक देवी को ब्रह्मांडीय ऊर्जा का स्रोत माना जाता है। शिव की पत्नी के रूप में शैव का उदार रूप दिखाई देता है। शाक्त धर्म में शिव की पत्नी को पार्वती, देवी, उमा और महादेवी कहा गया है। अब देखिएगा भागवत धर्म। भागवत धर्म को वैष्णव धर्म के रूप में भी जाना जाता है। इस धर्म का उद्भव उद्भव मौर्योत्तर काल में हुआ। इस धर्म के संस्थापक वासुदेव कृष्ण थे, जो वृष्णि वंशीय यादव कुल के सम्माननीय थे। ब्राह्मण धर्म के जटिल कर्मकांड एवं यज्ञ व्यवस्था के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप उदय होने वाला प्रथम संप्रदाय भागवत संप्रदाय था। वासुदेव कृष्ण को वैदिक देव विष्णु का अवतार माना गया है। भागवत संप्रदाय में वेदांत, सांख्य और योग के दार्शनिक तत्वों व विचारधाराओं का समावेश है। वायु पुराण के अनुसार भगवान वासुदेव के पिता वसुदेव ने घोर तपस्या की थी, जिसके परिणाम स्वरूप देवकी के गर्भ से चतुर्बाहु वाले दिव्य रूपी भगवान ने अवतार लिया। छांदोग्य उपनिषद के एक अवतरण में ऋषि घोर अंगिरस के शिष्य तथा देवकी पुत्र श्री कृष्ण का वर्णन मिलता है। वासुदेव जो श्री कृष्ण का प्रारंभिक नाम था, पाणिनि के समय में प्रचलित था। भागवत काल में वासुदेव की भक्ति पूजा करने वाले वासुदेवक कहे जाते थे।
पाणिनि के समय में वासुदेव का पूजन तथा भागवत धर्म का प्रचार प्रसार तेजी तेज गति से प्रारंभ हो गया था। श्री कृष्ण के अनुसार ज्ञान, कर्म और भक्ति से मनुष्य मोक्ष प्राप्त कर सकता है। विष्णु एवं नारायण का एकीकरण भी इसी युग में हुआ। वासुदेव कृष्ण उसी अंश के माने जाने लगे। बेसनगर के द्वितीय ईसा पूर्व के एक अभिलेख से पता चलता है कि यूनानी दूत तक्षशिला निवासी होलियोडोरस ने वासुदेव के स्मरण में गरुड़ ध्वज स्थापित करवाया था। उसने स्वयं को भागवत घोषित किया था। मत्स्य, वायु पुराण, ब्राह्मण पुराणों में नारायण को विष्णु का स्वरूप माना है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने शैव, शाक्त और भागवत धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको और भी जानकारी हमारे YouTube channel India old age पे मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।